हलो अब्यूटी वेलकूम और वेलकूम बेक्टू ओ माय यूटीव चानल आपको बहुत बहुत ही अच्छे होंगे तो आज की सीडियो में मैं आपको लेके जाने वाली हूं फी फी आइलांट और वहां पर क्या-क्या आक्टिविटिज करवाते हैं क्या कहां कौन कौन से आइडन पर लेके जाते हैं वो सारा मैं आपको इस वीडियो में दिखाऊँगी मैं अभी इस वक्त हूँ कराभी में हमने सीपी इडन का तूर अपना कराभी से ही भूक किया है अप्रॉक्सिमेटली फिपीन हंड़िड बार का हमें हो पड़ा है तो आयनार में बताऊं तो 3700 के राउं हमें पड़ा है पूरा तूर का कॉस्ट अभी सुबह के पॉने 8 हो रहे हैं 745 हमारी आठ बज़े वैन आई की पिक अप करने के लिए देन वह हमें पीयर पे लेके जा आबी का पूरा तूर डाला हुआ है आप उस वीडियो को नाके देख सकते हैं बट आपको डिटेल मेंगे तो आप इटक हैं ओपने चैनल को सब्सक्राइब में किया आप कर सकते हो हूव लेट्स केट सटर्ट mee तो फाइनली हम बहुत चुखे हैं जहां से हमारी speedboard स्टार्ट होगी जो experience था भी यहां तक का वो comparatively जो हमारा James Bond Island का experience था उससे थोड़ा सा लेस अच्छा है यहां से मारी speedboard जाएगी जो की 9.30 जाएगी अप्रॉक्समेटली 9.10 हो रहे हैं तो हम निकलेंगे यहां से भी जो फाइब जो है वो है बाम्भू आइडेंग यहां पर हम 25 मिनट्स रोकेंगे तो अभी 11 एम हो रहे हैं 11.25 पर निया रोकेंगे एंड यहां की जो बीच है वो वाइड सांड बीच है यहां की जो जो वाइड सबीक है आपको डिखर आ होगा सांड वाइड यहां की बाम्भू आइलेंड है बहुत ही तिल बहुत ही ऐग्षण क्रूर बेयर है यहां पर रखी त्फेय कीषे किर görनेंगे थे स्पा store癮 बैंबू आइलेंड बहुत ही संदर आइलेंड है बहुत ही अच्छा लगता है यहां पर आके एक यूनीक एक्सपीरिंस होता है बिकोज यहां की जो सैंड है जैसा आपको दिख रहा होगा वीडियो में भी कि वो बिल्कुल वाइट सैंड है और पानी बहुत ही जाला क्लियर वाटर है तो बहुत अच्छा लगता है यहां पर हमारे जो बोटे हो twenty to twenty-five minutes रुपती है तो आप यहां पर आखर आके swimming कर सकते हो आप अच्छा अच्छा एख पोटो स्क्रिक कर सकते हो वीडियो स्क्रिक कर सकते हो काफी मज़ा आएगा आपको यहां पर आखर और अज तो काफी मज़ा आया यहां पर आके पानी में जाने में भी बहुत मज़ा आया यहां यहां पर अच्छा पानी है तो पानी में जाने में बहुत मज़ा आया यहां यहां पर अच्छा पानी है तो पानी में जाने में जाने में बहुत मज़ा आया है और पानी में जाने में जा अगर वो हुई हो तो ग्रीन कलर की बहुत बड़ी सिया और बहुत सारी है तो सी शोर पी है तो काफी अच्छा लग रहा है मैंने कोशिश तो की है उस फिश को रिकार्ड करने की इसमें कितना दिखाई देगा आपको बट हाँ वो फिश एक जो थी ग्रीन कलर की लंबी सी वो काफी सही थी और बहुत सारी फिश थी आपको इसमें थोड़ी दिख रही होगी तो उससी आप अंदाजा लगा सकते हो कि क्यामरे में दिख रही हैं पर वहाँ पर देखने में बहुत ही अच्छ लगा था इनको क्या तो की अच्छ छान कहिंछते हैं वैसे तो को आपको पूरो में पूरे टूर पहुत सारी अच्छे चीजgemे चेह ज़ेग को मिलेंगी बयुट से ही क्योंकि आप जाते पूच्छ चारी चीजे देखने को मिलते हैं पानी प्षूंदर लगता है अलग-अअग डियालन्स दिądर अग्ता लिख ए मुझों आग्या बिति ने जो ओदी। अलग से ओपाएंbits कई चालों कम अफी। चालों गञिकान है यह मिढाले मुझे बचान वी तरी heartfelt users यहां से देखने में यहां पर हम में कहीं नीचे नहीं उतारते हैं बट बोट से ही आप इसको इंजॉई कर सकते हो और बहुत सुन्दर लगता है कर से नीचे नाय को अपना इस अपना से अपना थिक्साज करें तो जाइस यह है थर्ड स्टॉप मारे आइलेंड को रोता है तो कि है माया बेड यहां पर हम जायेंगे एक बीचष फॉप के लिए सामने एक ocean view भी है चुकि काफी सुन्दर है तो चलिए अंदर सकते है तो चलिए अंदर सकते है एक काइंड ओफ जंगल वॉक है यहां पर और उसके बाद एक ocean का बहुत ही सुन्दर सा वीव है और मैं पहुच गई हूँ तो मैं आपको ब्यू दिखाती हूँ यहां से जो कि बहुत ही अमेजिव है कि वेलकम तो मायाबेस इह वही हाते हैंगी इसमें बही काइट आइटा है इसकी फाही में रोज क्यों कि रजा़ पानीं पहुत पैसा कि आपक्याद प्धूस प्राइव कि रजी आप disclosure पूँल गाया है है और आप ये वहाँ प्रास्ट आप कि अब तक का सबसे अच्छा बीच जो है वो यही देखा है मैंने माया बेग और यहां पर सुनिंग अलाउड नहीं है सरफ पोटो जे सकते हो आप और यहां की तो सैंड है वो इक तुम पाउडर टाइप सैंड है काफी सुंदर लग रहा है काफी अच्छा एक्स्वीरिंच ह कि अच्छा बहुत सुपर अमेविंग है मैं अच्छा अच्छा पोटों से क्लिक राया है तो अवरल इस वेरी नाइस की तो अब हम फाइनली आच्छे है हमारे इसका नाम है फीफी डॉन आइलेंड यहीं पर हम लोग लूंच करने वाले है यहां पर हमारा जो बोट है वो अप्रोक्सिमेटली वन आवर रुकता है मैं लंच में भी आपको दिखा देती हूँ जो वेजिटेरियन जो वेजिटेरियन जों के रिए यहां पर इन पर सारे आपे नूडल्स भी मिलते हैं बड़ टेस्ट वाइस भी को यहां का खान अच्छा नहीं लगा वैसे तो एक्सपेक्टेशन भी नहीं थी बड़ यहां पेट भरने लाई खाना आपको मिल जाता है रहस्ट आप अपना कुछ चुटा मोटा चीज़ पैकर लेके जा सकते हो करने के बाद 500 मीटर्स का वॉक करके आपको यह बहुत सुंदर सा बीच मिलेगा जहां पर पिक्चर्स वगरा क्लिक कर आ सकते हो तो हमारे जो तूड गाइद की उसने हमें स्पेशली बोला था कि आपका अगर लंच जल्दी हो जाए तो आप यह व्यू जरूर एक्के आना यह काफी सुंदर व्यू दिखता है यहां से मैं बहुत ही मजा रहे नीचे पूरा ओच्छी तो देखके फिक्चर्स को बहुत ही अच्छा लग रहा है जिसको शुलिक लहीं आती हो इसकी नेग्ट सब्गों पर दर से मैं मुझे सुलिक लहीं आती है तो गाइस मेरा फिफी आइलेंड का जो पूरा टूर था वो काफी अच्छा था और स्नौकलिंग करके तो बहुत ही मज़े आए बिकास मेरा मैंने फर्स्टाइम किया था और बहुत ही अमेजिंग था जिन लोगों को स्विमिंग नहीं आती है तो जो हमारे साथ गई थी हम प्रस्टाइब रहा ही मिलें आती है